नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं Uksssc CRACKER में। तो आयोग ने अपना वन दरोगा का जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया है, ठीक है। जो मेरिट लिस्ट निकल के आई है उसमें काफ़ी लोगों को आपत्ति है और वो जो मेरिट लिस्ट है वो एकदम सटीक नहीं है, ठीक है। तो किस तरीके से आप प्रत्यावेदन कर सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। और जो प्रत्यावेदन रहता है वो पंद्रह दिनों के अंदर करना होता है। तो जितनी जल्दी आप प्रत्यावेदन करेंगे तो आयोग में अगर सुनवाई होती है तो ठीक है, अगर नहीं होती है तो फिर हमें हाई कोर्ट ही जाना पड़ेगा, ठीक है। तो किन किन विभिन्न बिंदुओं में आपको प्रत्यावेदन करना होगा ये भी मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो डिटेल में देखिएगा, ठीक है। तो चलिए, तो पहला पॉइंट तो प्रत्यावेदन का ये रहेगा कि कुल जो पद थे आपके वो तीन सौ सोलह थे, ठीक है। तो दुगने लोग सेलेक्ट होने चाहिए थे, किसके लिए? फिजिकल के लिए। कितने? छः सौ बत्तीस लोग आपके सेलेक्ट होने चाहिए थे फिजिकल के लिए। लेकिन जो मेरिट लिस्ट निकल के आई है उसमें कितने लोग सेलेक्ट हुए? मात्र छः सौ बीस। तो बारह लोग का जो मार्क्स हैं, मतलब जो नाम है वो मेरिट लिस्ट में क्यों नहीं है, ठीक है। ये सवाल आपको आयोग से पूछना होगा। उसके बाद देखिए, उसके बाद ये रहेगा कि कुल जो प्रश्न थे वो अट्ठारह सौ प्रश्न थे, उसमें से तीन सौ बत्तीस प्रश्न क्यों डिलीट कर दिए गए, मतलब इतने ज़्यादा प्रश्न कैसे गलत हो सकते हैं, ठीक है। तो आयोग ने तीन सौ बत्तीस प्रश्न क्यों डिलीट और इतने ज़्यादा प्रश्न कैसे डिलीट हो, हो सकते हैं, मतलब कौन सी बुक से वो आयोग पेपर बना रहा था, ठीक है, परीक्षा वाणी से बना रहा था या परीक्षा बाणी से बना रहा था, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा सवाल है, ठीक है। तो दूसरा पॉइंट आपका ये हो गया। तीसरा पॉइंट ये रहेगा कि इतनी जो मेरिट गई है, ठीक है, मेरिट इतनी हाई गई है, चलो मान के चलते हैं नॉर्मलाइजेशन है, तो रॉ मार्क्स भी बताने चाहिए आयोग को कि जो उनके रॉ मार्क्स हैं वो कितने हैं और जो बोनस में मार्क्स मिले हैं वो अलग से कितने मिले हैं और किस शिफ्ट में सबसे ज़्यादा मिले हैं, किस में कम मिले हैं, तो ये भी क्लियर करना पड़ेगा आयोग को, ठीक है। ये हो गया। एक चीज़ और, बहुत से लोग कमेंट कर रहे हैं कि उनके जो मार्क्स है वो सेवेंटी वन है, ठीक है। देख सकते हैं एससी कैटेगरी में सेवेंटी वन मार्क्स हैं, लेकिन उनका सेम शिफ्ट में एक लड़के का सिक्सटी टू मार्क्स हैं, उसका सिलेक्शन हो गया है, ठीक है। सिक्सटी टू वाले का सिलेक्शन हो गया है लेकिन सेवेंटी वन वाले का नहीं है, तो इन लोगों को भी प्रत्यावेदन करना होगा, ठीक है। तो क्या क्या कारण है, मतलब क्यों उनका जो नाम है वो सेवेंटी वन वाले को ऊपर रख क्यों नहीं रखा गया और सिक्सटी टू वाले का पॉइंट फाइव का सिलेक्शन कैसे हो गया, ठीक है। ये भी एक सोचने की बात है, ठीक है। इस तरीके से काफ़ी ऐसे प्रश्न हैं जो मेरे को आ रहे हैं, ठीक है। एक और बात जो संदेह कर रही है कि एक ही फैमिली के इतने सारे लोग कैसे कैसे सेलेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। एक ही फादर्स नेम वाले, ठीक है, बहुत से लोग हैं, ठीक है। आपने डिटेल वीडियो देखनी होगी तो मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा उसको, तो उसमें देख लेना। मैं एक एक पॉइंट मैंने क्लियर करा है कि एक ही फैमिली के इतने सारे लोग कैसे सेलेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। तो ये कोई संयोग की बात नहीं होगी, ठीक है। और आयोग देखिए, अभी आयोग ने प्रत्यावेदन का पोर्टल नहीं खोला है, तो देखिए कि किस तरीके से जो प्रत्यावेदन का पोर्टल रहता है, ठीक है। तो एलटी का अभी पोर्टल खुल रहा है, तो इस तरीके से मैं आपको बताने बताऊंगा कि किस तरीके से आपको प्रत्यावेदन करना है।
जैसे ही आपका जो वन दरोगा का का पोर्टल खुल जाएगा प्रत्यावेदन करने का, तो वो भी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले जैसे अभी ये किस चीज़ का है, एलटी का है, ठीक है, सहायक अध्यापक का ये पोर्टल है, तो उसी तरीके से आपको इसका भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसमें आपको प्रत्यावेदन में क्लिक कर देना है और ऐसे करके क्रोम में आपको सीधे ऊपर में विषय मांगा गया है, तो इसमें अपना जो भी आएगा ऑप्शन, तो उम्मीदवार का नाम, पिता का नाम, मोबाइल नंबर, ठीक है, प्रमाण से संबंधित समस्या, ठीक है, आपको क्या समस्या, अगर आपके पास कोई पीडीएफ फाइल या कुछ भी दस्तावेज है तो ये है, ठीक है। इसके बाद आप प्रस्तुति करना, ठीक है, प्रस्तुति करके मतलब आप सबमिट कर देंगे, तो इस तरीके से आपका जो प्रत्यावेदन है वो हो जाएगा, ठीक है। एक आयोग ने एक चीज़ और करी है कि मतलब आज से देखिए, आज से आचार संहिता लग चुकी है, ठीक है। तो आचार संहिता से एक दिन पहले ही रिजल्ट घोषित क्यों किया गया कि कोई विरोध ना कर पाए या कोई आ, मतलब धरना प्रदर्शन हो गया, ये हो गया, तो वो ना कर पाए। ये भी एक आयोग का मान के चल सकते हैं, कुछ होगा, ठीक है, लॉजिक होगा कि कोई प्रदर्शन ना कर पाए। तो इतने विभिन्न बिंदुओं में मैंने बात कर दी है, तो अगर आपको कोई भी टिप्पणी देनी है तो कमेंट बॉक्स में दे, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर एंड Subscribe कर लीजिए। अगर आपने पहली वाली वीडियो नहीं देखी है, ठीक है, उसमें मैंने काफ़ी क्लियरली बताया है कि किस तरीके से जो आयोग ने प्रश्नों में मतलब गड़बड़ी करी है, जो मेरिट लिस्ट में गड़बड़ी करी है, ठीक है, किस तरीके से जो प्रश्नों को डिलीट करा है, वो मैंने सब समझाया है, तो आप देख लें।